Welcome to MKR, मेरा नाम है Mandeep. इस वीडियो में करेंगे Class 9th के सब्जेक्ट Maths chapter नंबर 3 जिसका नाम है Coordinate Geometry, इसका करेंगे introduction. So introduction to coordinate geometry में जो भी कॉन्सेप्ट हैं एक्सरसाइजेज के क्वेश्चंस को सोल्व करने के लिए, उन सभी कॉन्सेप्ट और फॉर्मूलों को इस वीडियो में आपके लिए मैं एक्सप्लेन करूंगा एग्जाम्पल के साथ है। इसके साथ ही चैप्टर नंबर 3 की जो भी एक्सरसाइजेज हैं उन सभी को भी अलग-अलग वीडियो में सोल्व किया गया है। सभी वीडियोस के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, सभी को देख लेना और अच्छी तरह से समझ लेना। इस वीडियो में शुरू करते हैं introduction to coordinate geometry next page से। Coordinate Geometry ग्राफ से रिलेटेड हमारा चैप्टर है, यानी कि ग्राफ की हमें इसमें ज़रूरत होगी या फिर प्लेन पेपर भी हमें ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन एग्जाम में जाओगे तो वहां पर आपको ग्राफ पेपर मिलेगा, उसी पर आपको ये ग्राफ ड्रॉ करने होंगे। सो, सबसे पहले Coordinate Geometry में हम बात करेंगे कार्टेशियन प्लेन की। क्या होता है कार्टेशियन प्लेन? फर्स्ट वाले पॉइंट में ही दिया गया है, it is a plane formed by the intersection of two coordinate axis. ये एक प्लेन होता है। कौन सा प्लेन होता है? टू डायमेंशनल प्लेन, जो कि दो कोऑर्डिनेट एक्सिस से बना होता है। कुछ इस तरह का दिखाई देता है। इसमें एक ये वाली एक्सिस होती है, एक ये वाली एक्सिस होती है, एक लेटी हुई एक्सिस होती है जो कि हमारी ये वाली है, और एक वर्टिकल एक्सिस होती है, ये वाली हॉरिजॉन्टल और ये वाली वर्टिकल एक्सिस है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में दिया है the horizontal line is X axis and the vertical line is Y axis. Horizontal का मतलब होता है लेटी हुई, तो लेटी हुई जो हमारी लाइन है ये हो जाएगी हमारी एक्स एक्सिस। बिल्कुल इसी तरह से वर्टिकल का मतलब होता है जो हमारी लाइन खड़ी हुई है, खड़ी हुई लाइन जो है हमारी वो हो जाएगी वाई एक्सिस। जो भी हमारा कार्टेशियन प्लेन है इसमें जो भी हमारी इंटरसेक्शन करने वाली एक्सिस हैं ये हो जाएगी एक्स एक्सिस, ये हो जाएगी हमारी वाई एक्सिस। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में कहा गया है the Cartesian plane is divided into four parts. जो भी हमारा कार्टेशियन प्लेन होता है उसको चार पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। यहां पर आप देख सकते हो एक पार्ट ये है, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये। इन चारों पार्ट्स की नेमिंग भी की जाती है। जो भी हमारा ये वाला क्वाड्रेंट है इसको क्वाड्रेंट कहेंगे। जो ये वाला हमारा पार्ट है ये हो जाएगा हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट। बिल्कुल इसी तरह से नेक्स्ट ये हो जाएगा हमारा गाइस सेकंड क्वाड्रेंट, और इससे नेक्स्ट ये वाला हो जाएगा हमारा थर्ड क्वाड्रेंट, और इसके बाद में जो बचा हुआ लास्ट है ये हो जाएगा हमारा फोर्थ क्वाड्रेंट। जो भी कार्टेशियन प्लेन है, जो भी हमारी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस है, कार्टेशियन प्लेन को चार पार्ट्स में डिवाइड करती है, first quadrant, second quadrant, third quadrant और फोर्थ क्वाड्रेंट है। इसके बाद नेक्स्ट वाला पॉइंट क्या है, the intersection of X axis and the Y axis is called origin. X axis और वाई एक्सिस किसी एक पॉइंट पर एक दूसरे को कट करती हैं, जो वहां पर भी ये कट करती हैं ना, इस पॉइंट को ओरिजिन कहा जाता है। ओरिजिन जो भी है हमारा, इसको हम ओ से डिनोट करते हैं। इस तरह से ओ यहाँ पर लिखा जाता है। इसके बाद हम बात करेंगे गाइज एब्सिसा और ऑर्डिनेट की, लेकिन उससे पहले ग्राफ में जो भी हमारी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस है ना, इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स आपको बता देता हूं। देखो ये होता है हमारा ओरिजिन। ओरिजिन से राइट हैंड साइड में जाएंगे हम तो हमारी पॉजिटिव वैल्यूज आती हैं। जैसे यहाँ पर आ जाएगा गाइज हमारा वन, टू आ जाएगा, उसके बाद थ्री आ जाएगा, फोर आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। जो भी हमारी यूनिट्स होंगी वो हमारी पॉजिटिव में आएंगी, हमारे नंबर्स प्लस में आएंगे। पॉजिटिव का मतलब प्लस में आएंगे। अगर इस ओरिजिन के हम लेफ्ट हैंड साइड में जाएंगे, लेफ्ट हैंड साइड यानी कि उल्टे हाथ की तरफ अगर हम चलेंगे तो हमारी वैल्यूज माइनस में होंगी। माइनस वन हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा, माइनस फाइव हो जाएगा। इसी तरह से आगे हमें ज़रूरत है तो इस लाइन को आगे बढ़ा के minus six, minus seven, minus eight इस तरह से ये चलते जाएंगे। बिल्कुल इसी तरह से जो हमारी ये वाई एक्सिस है ना, इस पर भी पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरह की वैल्यूज होती हैं। ओरिजिन से ऊपर की तरफ आपको पता चल गया कि ये ओरिजिन है तो इसको मैं हटा देता हूं, रब कर देता हूं, जिसे हम ओ से डिनोट करते हैं। इसके बाद यहां पर जो भी हमारा ओरिजिन है, ओरिजिन से ऊपर की तरफ वाई एक्सिस पर पॉजिटिव वैल्यूज आती हैं, यानी कि प्लस वाली वैल्यूज आती हैं। प्लस वाली वैल्यू कौन सी होगी, यहाँ पर वन होगा, उसके बाद टू, उसके बाद थ्री, उसके बाद फोर, then इसी तरह से फाइव आ जाएगा। और जो भी हमारा ओरिजिन है उससे नीचे की तरफ हमारी नेगेटिव वैल्यूज यानी कि माइनस में होती हैं, तो minus one, minus two, minus three, minus four, minus five. इसके आगे भी ज़रूरत है तो इस लाइन को बढ़ा के हमारी जो भी वैल्यूज हैं उनको इंक्रीज करते जाएंगे। इसके अलावा आपको एक चीज़ और समझनी होगी, जो भी हमारा यहाँ पर गैप है ना, ठीक है, ये वाला जो गैप है माइनस फोर से माइनस फाइव वाला, या किन्हीं भी दो वैल्यूज के वन और टू के बीच का गैप है, इसे कहते हैं वन यूनिट। कोई भी हम यहाँ से एक वैल्यू से दूसरे वैल्यू का गैप देखेंगे, जो भी हमारे ये मार्क किए हैं इनके बीच के डिस्टेंस को वन यूनिट कहा जाता है। जैसे वन से लेके टू तक का अगर हम ये गैप देखेंगे तो ये भी हमारा वन यूनिट ही हो जाएगा। अब जो भी हमारा ये Coordinate Geometry का कॉन्सेप्ट है, इस कार्टेशियन प्लेन पर हम पॉइंट्स को कोऑर्डिनेट करते हैं, पॉइंट्स को हम शो करते हैं। किस तरह से शो किया जाता है उस चीज को यहां पर समझ लेते हैं। अगर हम एब्सिसा की बात करें तो एब्सिसा क्या होता है, हमारा एक्स कोऑर्डिनेट होता है। उसके बाद ऑर्डिनेट की बात करें तो वाई कोऑर्डिनेट होता है। एग्जाम्पल के साथ आपको एक्सप्लेन करूंगा। जैसे यहां पर मैं एक पॉइंट बना देता हूं, ठीक है, ये मैंने एक पॉइंट बना दिया, ये एक पॉइंट मैंने बता दिया, या ये वाला जो हमारा पॉइंट है इस कार्टेशियन प्लेन पर इसके हमें कोऑर्डिनेट्स बताने हैं। इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, कोऑर्डिनेट्स पता लगाने के लिए क्या करेंगे कि एक्स एक्सिस से हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है, परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे इस तरह से। ये वाली लाइन हमने पॉइंट, जो भी हमारा पॉइंट है उससे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ की, जो भी वाई एक्स एक्सिस पर हमारे पॉइंट को ये टच करेगी, टू को टच कर रही है तो x की वैल्यू हो जाएगी टू, ठीक है। इसी तरह से यहां से हम एक परपेंडिकुलर लाइन वाई एक्सिस पर भी ड्रॉ करेंगे इस तरह से। ये कहां पर जाती है, थ्री पर जाती है, यानी कि इस पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट है ना वो क्या हो जाएंगे, टू थ्री। जब भी हम लिखेंगे ना इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट, इस तरह से हमें ब्रैकेट बनाना है। ब्रैकेट के अंदर जो भी x की वैल्यू होगी वो हमें पहले लिखनी है टू, उसके बाद y की वैल्यू थ्री हमें बाद में लिखनी है। अब जो भी हमारा ये पॉइंट है, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट हो जाएंगे टू कोमा थ्री। अब इस जो भी कोऑर्डिनेट है ना, इसको कोऑर्डिनेट्स कहा जाता है, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट हो गए। इस कोऑर्डिनेट में एब्सिसा क्या है और ऑर्डिनेट क्या है, इसी तरीके से समझो। जो भी x की वैल्यू होती है ना, x coordinate है तो x की वैल्यू जो भी होगी ना वो हो जाएगा हमारा गाइज एब्सिसा, यानी कि टू हो जाएगी। देख सकते हो यहाँ पर x की वैल्यू टू है और y की वैल्यू यहाँ पर थ्री है, तो उसे हम कहेंगे ऑर्डिनेट। इस वाले पॉइंट के लिए हमारा एब्सिसा टू हो जाएगा, ऑर्डिनेट थ्री हो जाएगा। इन दोनों टर्म्स को याद जरूर रखना, क्योंकि एब्सिसा और ऑर्डिनेट आपको फाइंड करने के लिए बोल दिया जाएगा ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चंस के लिए, तो आपको ये पता होना चाहिए दोनों टर्म्स के बारे में, यही इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में। इसके अलावा let's suppose हमें कोई पॉइंट प्लॉट करने के लिए बोला गया है, टू है, उसके बाद माइनस का फोर है, ये वाला पॉइंट हमें इस ग्राफ पर प्लॉट करना है, हमें दिखाना है। इसमें जो भी हमारा टू है और माइनस फोर है, टू हो जाएगा एब्सिसा और माइनस फोर हो जाएगा हमारा ऑर्डिनेट। जो भी पहले आता है वो एक्स की वैल्यू होती है, एक्स का कोऑर्डिनेट होता है जिसे एब्सिसा कहेंगे, और दूसरे नंबर पर जो आएगा उसे ऑर्डिनेट कहेंगे, जो कि हमारी y की वैल्यू होती है। तो हमें इस पॉइंट को प्लॉट करना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि टू एक्स वाली एक्सिस पर कहाँ है। ये हमारी एक्स एक्सिस है, यहाँ पर ये टू है, तो हम इस टू को देख लेंगे, ठीक है, सिर्फ देख लेना है हमें। उसके बाद हम ऑर्डिनेट यानी कि y वैल्यू वैल्यू को देखेंगे कि जो कि माइनस में फोर है। इस पे माइनस फोर कहाँ है, यहाँ पर है, यानी कि जो हमारे पॉइंट्स हैं ना वो क्या होंगे, ये वाला टू होगा और ये वाला फोर होगा। तो इनसे इस तरह से हम परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे, फोर से ड्रॉ कर देंगे, इसी तरह से टू से ड्रॉ कर देंगे। जहां पर भी लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगी, काटेगी, वही हमारा पॉइंट हो जाएगा। और पॉइंट लिखने के बाद, पॉइंट बनाने के बाद यहां पर हमने इसके जो भी कोऑर्डिनेट्स हैं वो भी लिखने होते हैं। टू कोमा लगा करके माइनस में फोर लिखा जाएगा। बिल्कुल सिंपल है। अगर हमें कोई पॉइंट दिया गया है उसके कोऑर्डिनेट कैसे लिखने हैं, या फिर कोई कोऑर्डिनेट दिए गए हैं पॉइंट कैसे बनाना है, दोनों चीजें मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी हैं। अब एक पॉइंट यहां पर समझो, अगर हमें वैल्यू दी गई हो, ठीक है, यहां पर टू माइनस फोर की बजाय अगर हमें जीरो और थ्री दिया गया हो तो कैसे करेंगे। देखो बहुत सिंपल है, जो भी एब्सिसा जीरो है ना, एब्सिसा जीरो कहां पर होगा? वाई वाली एक्सिस पर एब्सिसा जीरो होता है और ऑर्डिनेट यहां पर थ्री दिया गया है, तो हमारा पॉइंट क्या होगा? अगर एक वैल्यू या तो हमारा एब्सिसा यानी कि x की वैल्यू जीरो हो या फिर ऑर्डिनेट यानी कि y की वैल्यू जीरो हो, किसी भी एक वैल्यू के जीरो होने पर हमारा पॉइंट कहां पर होगा, इस चीज को लेके बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। इसी कंफ्यूजन को मैं दूर कर देता हूं। x की वैल्यू हमें जीरो दी गई है तो ये वाला पॉइंट जीरो होता है, चाहे x हो चाहे y हो उसके लिए। उसके बाद ऑर्डिनेट यानी कि y की वैल्यू थ्री दी गई है तो यहां पर हो जाएगा थ्री। ठीक है, हमारा ये वाला पॉइंट हो जाएगा जो मैंने यहां पर ड्रॉ किया है, ये वाला पॉइंट जीरो थ्री यानी कि जीरो एक्स होगा, वाई थ्री होगा। इसका मतलब क्या है कि इस वाई वाली एक्सिस पर पूरी की पूरी एक्सिस पर जो हमारी एक्स की वैल्यू है वो जीरो होती है। आपने देख लिया ना, अगर हमारा पॉइंट यहां पर आया है तो एक्स की वैल्यू जीरो होगी, बिल्कुल ठीक है। यहां पर इसके कोऑर्डिनेट जो है जीरो कोमा थ्री ये लिख देते हैं। एक्स की वैल्यू जीरो कहां पर होगी? वाई एक्सिस पर होगी, ध्यान रखना। बिल्कुल इसी तरह से एक पॉइंट और ले लेता हूं, यहीं पर मैं यहीं पर लिख लेता हूं, ये हो जाएगा हमारा गाइज टू कोमा लगा के यहां पर रख देंगे जीरो। यहां पर हमारा एब्सिसा जो है वो टू है और ऑर्डिनेट हमारा जीरो है। एक्स की जो भी जीरो वैल्यू है वो वाई एक्सिस पर होती है और वाई की जीरो वैल्यू एक्स एक्सिस पर होती है। यही दो पॉइंट मैंने आपके क्लियर करने थे, इस वाले कोऑर्डिनेट से हम क्लियर करेंगे। एक्स की वैल्यू टू है, ये वाला टू हो गया। उसके बाद y की वैल्यू यहां पर जीरो है, y की वैल्यू x axis पर पूरी की पूरी x axis पर जीरो होती है, तो पॉइंट क्या हो जाएगा हमारा, ये वाला पॉइंट हो जाएगा, यहां पर जो बनाया है इसके कोऑर्डिनेट हो जाएंगे टू कोमा जीरो। दो पॉइंट फिर से आपको बता देता हूं, x की वैल्यू जीरो वाई एक्सिस पर होती है और y की वैल्यू जीरो एक्स एक्सिस पर होती है, या फिर सिंपल वर्ड्स में एब्सिसा की वैल्यू जीरो वाई एक्सिस पर होती है और ऑर्डिनेट की वाई वैल्यू जीरो इसे एक्स एक्सिस पर होती है। बिल्कुल सिंपल जो भी कॉन्सेप्ट थे ना Coordinate Geometry के, इंट्रोडक्शन था, एक ही पेज पर हमने सारे कॉन्सेप्ट समझ लिए हैं। हाँ, बिल्कुल छोटा सा ही इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन था, बहुत इजी इजी क्वेश्चंस इसमें से आने वाले हैं, तो इंट्रोडक्शन जो पार्ट है वो हो जाता है कंप्लीट। उम्मीद करता हूं Coordinate Geometry का जो भी छोटा सा हमारा इंट्रोडक्शन था, सभी के सभी कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गए होंगे। अगर आ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर कर देना, जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Class 9 से रिलेटेड जो भी एजुकेशनल कंटेंट है, वीडियोस हैं, इसी तरह से चैनल पर आती रहेंगी। इसके अलावा chapter number three coordinate geometry की जो भी एक्सरसाइजेज हैं उनको अलग-अलग वीडियो में सोल्व किया गया है, सभी वीडियोस के लिंक दिए गए हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उनको भी देख लेना और अच्छी तरह से समझ लेना। सो, इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं आपसे इसी तरह की नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में।